बॉलीवुड ने कुछ अच्छा किया या नहीं, लेकिन एक कमाल की स्कीम जरूर सिखाई है। 21 दिन में पैसा डबल। तो बॉस अक्षय कुमार फिर से वापस आ गए हैं फिल्म बना के पैसा डबल करने के लिए। रक्षाबंधन इस फिल्म के पीछे नाम लिखा है आनंद एल राय का, जो तनु वेड्स मनु जैसी all time classic family drama हमें गिफ्ट कर चुके हैं। तो अब इस नई फिल्म से बॉलीवुड का वो पुराना गोल्डन वक्त वापस आया कि नहीं, जवाब इतना आसान नहीं है। कहानी दिल्ली के चांदनी चौक में बैठने वाले एक जादूगर की है, जो गोलगप्पे खिला के प्रेग्नेंट औरतों को लड़का देने की गारंटी लेते हैं। अब ये बात अलग है कि खुद का घर ही शीशे का है तो पत्थर पड़ेंगे ही, नहीं समझे। भाई साहब की फैमिली में ये खुद अकेले लड़के हैं, जबकि साथ में चार चार बहनें। वैसे ये महान परिवार चांदनी चौक की गली गली में काफी फेमस है, जानते हैं क्यों? शादी जो लड़कियों की हो नहीं रही है, लेकिन भैया बेताब है बचपन के प्यार को कंप्लीट करने के लिए। तो फिर दिक्कत क्या है? इस कहानी में एक विलन है, दहेज। चार बहन चार दहेज, लेकिन बेचारा भाई एक। बड़ी नाइंसाफी है। देखो बॉस, रक्षाबंधन को आप दो तरीके से जज कर सकते हो, या तो दिमाग की सुन लो या फिर दिल से इस फिल्म को देखो। दिमाग के साथ जाओगे तो फिल्म में कुछ भी अलग या स्पेशल नहीं है, सीधी सादी कहानी जिसमें भाई बहन का प्यार सेंटर पे है बस। इसके जैसा काफी कुछ आप पहले भी देख चुके हो कई बार, ऐसा कुछ हिडन सरप्राइज नहीं है जिसमें दिमाग लगाने की जरूरत पड़े। लेकिन दिल से फील करोगे तो रक्षाबंधन ठीक अपने नाम की तरह फुल ऑफ इमोशंस है। एक ऐसी जर्नी जिसमें आपकी आंखों से आंसू ना निकले, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक फील गुड फिल्म जो आप पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करना चाहते हो, ऐसा सिनेमा जिसमें आप खुद की जिंदगी देखने लग जाओ, रिलेटेबल एंड इमोशनल। सबसे बढ़िया बात, फिल्म एकदम छोटी है, एक घंटे पचास मिनट, और इतने कम टाइम में ही कॉमेडी, ट्रेजेडी और एक स्ट्रॉन्ग सोशल मैसेज से आपकी मुलाकात करवाएगी। himesh rasamy का म्यूजिक फिल्म की बैकबोन है। गाने एकदम फ्रेश और ओरिजिनल हैं, जिनको बिल्कुल सही वक्त पे सही जगह पे इस्तेमाल किया जाता है आपकी आंखों को गीला करने के लिए। हाँ, लेकिन एक चीज समझ लीजिए, फिल्म के काफी सारे सीन्स में आपको ऐसा लग सकता है कि फीमेल कैरेक्टर्स की तरफ अक्षय का बिहेवियर थोड़ा गड़बड़ है, काली मोटी वगैरह वगैरह डिसरिस्पेक्टफुल लैंग्वेज को पॉइंट आउट कर सकते हो। लेकिन कड़वा है तो क्या हुआ, एकदम सच है। आज भी ये सारी चीजें एग्जिस्ट करती हैं जो रक्षाबंधन बिना किसी मिलावट के स्क्रीन पे दिखाती है। अभी तो छोटी छोटी शिकायतें भी मेरी, जिनका थोड़ा ध्यान रखते तो सच में तनु वेड्स मनु वाला जमाना वापस आ जाता। अक्षय कुमार इस फिल्म में खुद अक्षय कुमार प्ले कर रहे हैं, उनकी बाकी फिल्मों से कुछ भी अलग नहीं है। ये एक्टिंग कहीं पे देखी देखी लगती है। आप यकीन नहीं करोगे, फिल्म के सारे सीन्स में मतलब हंड्रेड बाय हंड्रेड अक्षय को बार बार स्क्रीन पे डाल दिया जाता है, जबकि बाकी एक्टर्स को उतना खुल के सामने आने का मौका ही नहीं मिला। इसीलिए फिल्म को आप सिर्फ अक्षय की नजर से देखते हो, बाकी कैरेक्टर्स का स्क्रीन टाइम बहुत कम है, जिस वजह से कहानी एकदम सीधी एंड सिंपल हो जाती है। दूसरी शिकायत है फिल्म के क्लाइमेक्स से, वो इतना तेज भागता है कि फिल्म का जो सॉलिड मैसेज आना चाहिए एंडिंग में, वो जल्दबाजी में पूरा गायब हो जाता है। अभी अगर आप मुझसे पूछोगे तो बॉस लाल सिंह चड्ढा के कंपैरिजन में मैंने पर्सनली रक्षाबंधन के साथ ज्यादा कनेक्ट किया। आमिर खान के बगल में अक्षय कुमार कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं, कौन आगे कौन पीछे, फाइनल रिजल्ट बहुत शॉकिंग हो सकता है। तो यार मेरी तरफ से रक्षाबंधन को मिलेंगे पांच में से तीन स्टार्स। पहला तो इमोशंस बहुत सारे हैं और बहुत रियल हैं, आप खुद को फिल्म में ढूंढने लग जाओगे। दूसरा himesh rasamy का music original, fresh and satisfying. तीसरा फिल्म का सोशल मैसेज जिसके बारे में आप खुद का ओपिनियन बनाने पे मजबूर हो जाओगे।
नेगेटिव्स में एक स्टार कटेगा फिल्म का क्लाइमेक्स, वहां जो स्ट्रॉन्ग फीलिंग आनी चाहिए वो हड़बड़ी में पीछे छूट जाती है। और दूसरा अक्षय ओवर एवरीवन, बाकी एक्टर्स बेचारे तरस रहे थे स्क्रीन पे आने को, उनका साइड देखने को ही नहीं मिला। देखो बॉस, दिमाग की सुननी है या दिल की, वो फैसला आप कर लेना। विद फैमिली जा सकते हो, मजा आएगा, फील गुड फिल्म है, बस ज्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care.